Guys calories credit loan application के आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ। तो ये कैसा एप्लीकेशन है, रियल है या फेक है, इसके बारे में आप लोगों को बताएंगे। आप लोगों को यहाँ पे लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा, या तो आप लोगों को रीपेमेंट करना है या नहीं करना है, तो इसके बारे में बताएंगे। तो पूरी डिटेल वीडियो होने वाला है, आप लोगों को मैं सारी चीज़ बताऊंगा। यहाँ पे बहुत कुछ लिखा हुआ है कि, लेकिन मतलब क्या है कि सारा कुछ आ, सही नहीं है, तो मैं आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे टिप्स यहाँ पे ऑलरेडी मैंने नोट डाउन किया है कि क्या क्या आप लोगों को बताना है। तो कंप्लीट वीडियो देखिएगा तो आप लोगों को पूरी चीज़ मालूम पड़ जाएंगे इस एप्लीकेशन के बारे में। तो गाइस शुरू करते हैं। पहले ही मैं आप लोगों को एक सेफ्टी टिप्स देना चाहता हूँ कि अपनी जो प्राइमरी बैंक अकाउंट है गाइस, उसे आप लोगों को कभी भी ऐसी पर्सनल लोन एप्लीकेशन पे यूज़ नहीं करना चाहिए। आप लोगों को extra online bank account create कर लो। सो आप लोग ऑनलाइन ही क्रिएट कर सकते हो, क्लोज कर सकते हो। आधार कार्ड पैन कार्ड के साथ आप लोग क्रिएट कर सकते हो, फाइव मिनट्स के अंदर हो जाता है। डिस्क्रिप्शन में मैंने काफ़ी बैंक्स का डायरेक्ट लिंक आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया है ऑलरेडी, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो। ज़ीरो बैलेंस अकाउंट है और आप लोगों को पैसा भी नहीं चाहिए, फ्री में हो जाता है सारा कुछ। तो देख लेना और अपनी प्राइमरी बैंक अकाउंट को सेफ रखना, ठीक है। और अपनी जो भी इम्पोर्टेंट कॉन्टेक्ट्स है उसे भी डिलीट कर लेना। अभी हम लोग सीधा बात करते हैं ये calories credit loan के बारे में। ज़्यादा टाइम आप लोगों की वेस्ट नहीं करते हैं। इस एप्लीकेशन पे आप लोगों को इंटरेस्ट रेट तो हाई देना पड़ेगा, अराउंड थर्टी से थर्टी फाइव परसेंट के अंदर आप लोगों को इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। सी एस टी एट्टीन परसेंट देना पड़ेगा। प्रोसेसिंग फीस भी है, टू परसेंट से फाइव परसेंट के बीच में आप लोगों को प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे देना पड़ेगा। लोन आप लोगों को मिनिमम फाइव थाउजेंड का मिलेगा, मैक्सिमम आप लोग फिफ्टी थाउजेंड तक यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। रिपेमेंट पीरियड लेकिन गाइस आप लोगों को शॉर्ट मिलेगा, जैसे कि एक महीने से तीन महीने के अंदर यहाँ पे रिपेमेंट पीरियड आप लोगों को मिल सकता है। और रिपेमेंट आप लोग इसी एप्लीकेशन पे कर सकते हो, डेबिट कार्ड या तो यूपीआई से आप लोग रिपेमेंट कर पाओगे। अगर आप लोग यहाँ पे लेट पेमेंट करोगे तो आप लोगों को एक्स्ट्रा इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो अप्लाई करने के लिए आप लोगों को आधार कार्ड चाहिए, पान कार्ड चाहिए, आपको बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत है। बस इतना ही डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को चाहिए। बस इतना अगर आपके पास है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए आप लोगों को ये जो एप्लीकेशन है इसे डाउनलोड करना है, इसके बाद रजिस्टर करना है। केवाईसी डिटेल्स डालने के बाद <clears throat> जो आपकी डिटेल्स है वो वेरीफाइड हो जाएंगे। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई कर पाओगे। कस्टमर केयर रेस्पॉन्स अच्छा ही देता है। एप्लीकेशन सेफ है या नहीं ये हम लोग नहीं बता सकते, क्योंकि ये एप्लीकेशन किसी भी आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी के साथ रजिस्टर्ड नहीं है, या तो आरबीआई से अप्रूव भी नहीं है। तो आप लोग डिमांड करना कि सर्टिफिकेट वगैरह अगर है तो दिखा दो कि आप लोगों को रजिस्ट्रेशन की सर्टिफिकेट है या नहीं। और लोन एग्रीमेंट आप लोग ज़रूर मांगना कि लोन एग्रीमेंट दे दो। और अगर आप लोगों को लोन एग्रीमेंट पे जैसे बताते हैं ये एप्लीकेशन ऐसे लोन नहीं देता है तो आप लोगों को रिपेमेंट भी नहीं करना है, ठीक है। अभी इश्यूज भी बहुत सारी आती है इस एप्लीकेशन पे, जैसे कि काफ़ी लोगों को तो लोन ही नहीं मिलता है। फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है कि आपको लोन मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है। और काफ़ी रिक्सी एप्लीकेशन है, काफ़ी लोगों को लोन नहीं मिलता है, रिजेक्शन मिल जाता है। काफ़ी लोगों को रिपेमेंट पे इशू आता है। और काफ़ी लोगों को ऐसा भी होता है कि जो लोन रिकवरी एजेंट्स होता है वो बुरी तरह से बात करता है, ऐसे हैरेसमेंट करता है, ऐसा भी होता है। और कुछ कुछ लोगों को लोन मिला भी है तो पूरा फेक एप्लीकेशन नहीं है गाइस, लेकिन फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है, रिक्सी एप्लीकेशन है। आप लोग अपने हिसाब से भी थोड़ा बहुत रिसर्च करके देख लेना। 4.2 स्टार रेटिंग है। और आप लोग अगर पूरा रिव्यू यहाँ पे देखोगे ना तो आप लोगों को पता चलेगा कि कुछ लोगों को प्रॉब्लम भी आया है, लेकिन आप लोग देख सकते हो बहुत लोगों को यहाँ पे लोन मिला भी है और बहुत लोगों ने यहाँ पे अच्छा रिव्यूज़ भी दिया है। तो आप लोग देख लेना अपने हिसाब से भी थोड़ा बहुत रिसर्च कर लेना। मैं तो आप लोगों को रिकमेंड नहीं कर सकता क्योंकि इस एप्लीकेशन पे गाइस इंटरेस्ट रेट हाई है और रिपेमेंट पीरियड बहुत ही शॉर्ट मिलते हैं और आप लोगों को जल्दी से जल्दी रिपेमेंट भी करना पड़ेगा। और अगर नहीं कर पाओगे तो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट प्लस जो लोन रिकवरी एजेंट्स होता है वो लोग भी आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा परेशान करेंगे। तो आप लोग देख लेना, अगर शॉर्ट टर्म के लिए लोन लेना चाहते हो तो अप्लाई करके देख सकते हो, क्योंकि एप्लीकेशन इतना भी बुरा नहीं है। अगर आपकी सिबिल थोड़ा सा भी अच्छा है तो आपको लोन मिल जाएंगे। तो इतना तो है एप्लीकेशन, क्योंकि काफ़ी लोगों ने बताया है। बाकी आप लोग क्या सोचते हो एप्लीकेशन के बारे में, रियल है या फेक है, कमेंट पे ज़रूर बताओ। तो आज की वीडियो में इतना ही था गाइस, बाय बाय गाइस।